Hello students, previous class में हमने रेजिस्टेंस इन सीरीज़ के बारे में पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने फार्मूला देखा था आर इक्विवेलेंट मतलब total resistance of the circuit R one plus R two plus R three. इसमें तीन रेजिस्टेंस लगे रहेंगे तब के लिए ये फार्मूला था। अगर एन रेजिस्टेंस आपका सीरीज में कनेक्ट हो तब के लिए आपने फार्मूला देखा था R equivalent equal to R one plus R two plus R three plus dash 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 plus R N. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं resistance in parallel कि पैरेलल कॉम्बिनेशन आपका क्या होता है। पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए पहले आपको ये समझना होगा कैसे रेजिस्टेंस आपका पैरेलल होगा। तो आपको मैंने उस दिन सीरीज़ का तरीका ये बताया था कि सीरीज़ में आपका अगर ये सर्किट रेजिस्टेंस दिया हुआ है तो इसको इसको बोला जाएगा फर्स्ट इंड, इसको बोला जाएगा सेकेंड इंड। तो इंड टू इंड कनेक्ट किए थे तो हमने बोला था इसको सीरीज़ कॉम्बिनेशन। पैरेलल कॉम्बिनेशन हम ये कहेंगे कि अगर हम दो पॉइंट ले लें और दो पॉइंट के बीच में कई सारे रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर दें, ऐसे कनेक्ट कर दें इस प्रकार से, ये जो आपके कनेक्शन दिख रहे हैं जिनमें हम केवल एक ही पॉइंट, दो पॉइंट दिख रहे हैं ए और बी, दो पॉइंट के बीच में कई सारे रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर दें तो ऐसे कॉम्बिनेशन को नाम दिया जाता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। मतलब इसमें केवल दो ही कॉमन पॉइंट होंगे तो उसे कॉमन resistance in parallel बोला जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, हम बोलेंगे क्या, डेफिनेशन हम क्या बनाएंगे, if a number of resistances are connected in between two common points. यहाँ पे देख रहे हैं दो कॉमन पॉइंट्स ए और बी के बीच में तीन रेजिस्टेंस मैंने कनेक्ट कर दिया है, तो इसको बोला जाएगा पैरेलल कॉम्बिनेशन। और इस कंडीशन में देखिए करंट तीनों में इंडिविजुअल होगा, अलग अलग होगा। फर्स्ट वाले में I one, second में आई टू, थर्ड में I three. इसलिए बोला जाएगा so that each of them provided a separate path for current, then they are said to be connected in parallel. सभी में करंट आपका क्या होगा, डिफरेंट। एक चीज़ आप माइंड में याद ही रख लें कि सीरीज़ के लिए करंट आपका सेम होता है और पैरेलल के लिए करंट आपका डिफरेंट होता है। और ये भी याद रखें कि इसमें दो ही पॉइंट केवल हैं, दो से ज़्यादा पॉइंट नहीं है, और दो पॉइंट के बीच में ही रेजिस्टेंस कनेक्ट हैं, इसलिए इसका पोटेंशियल भी आपका सेम रहेगा। मतलब अगर आर वन ये है तो इसका पोटेंशियल होगा भी, इसका भी आपका क्या रहेगा भी, इसका भी आपका क्या रहेगा भी, तीनों का पोटेंशियल आपका क्या रहेगा सेम। अब हम क्या बोलते हैं, ये जो फिगर बनाया उसी को हमने लिखा हुआ है कि three resistances R one, R two and R three connected in parallel between points A and B. A और बी के बीच मैंने तीन रेजिस्टेंस are one, are to और आर थ्री कनेक्ट कर दिया है और इसमें करंट का फ्लो क्या कराया है, I one, I two and I three. तो बोलेंगे क्या, let I one, I two and I three be the current through the resistances R one, R two and R three. उसके बाद हमने क्या बोला कि जब मान लीजिए इससे, इस सेल से टोटल करंट कितना निकल रहा था आई, वो जब तीन पार्ट में डिवाइड हो गया है तो ये आई तीनों के सम के इक्वल होगा। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये टोटल करंट, जो आपका टोटल करंट होगा वो किसके इक्वल आएगा, I equal to I one plus I two plus I three. इसको मैंने सपोज कर लिया इक्वेशन फर्स्ट। अब हम ये देख रहे हैं ओम्स लॉ जब हम लगाते हैं तो ओम्स लॉ के लिए फार्मूला क्या होता है, हमने पढ़ा हुआ है ओम्स लॉ का फार्मूला होता है V equal to I into R. और अगर मैं आई की वैल्यू निकालूंगा तो लिख सकता हूँ ना V अपान आर, मतलब पोटेंशियल में रेजिस्टेंस का डिवाइड करते हैं तो क्या मिलता है, करंट मिलता है। वही अप्लाई करते हैं हम फर्स्ट वाले में। आप यहाँ पे देखें हमारे पास टोटल पोटेंशियल इस वाले का आर वन के लिए पोटेंशियल कितना है भी, रेजिस्टेंस कितना है आर वन, तो करंट कितना हो जाएगा भी अपान आर वन। तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, by Ohm's law the current through the individual resistances will be I one equal to V upon R one, I two equal to V upon R two और I three equal to V upon R three. ये तीनों वैल्यू मैं उठा करके इक्वेशन फर्स्ट में पुटअप कर देता हूँ तो मुझे मिल जाएगा क्या, मैं क्या लिखूँगा, I one के प्लेस पे V upon R one, I two के प्लेस पे we upon are to और I three के प्लेस पे we upon are three. अगर मैं मान लो कि टोटल रेजिस्टेंस आपका आर इक्विवेलेंट के इक्वल है तो हम लिख सकते हैं total current I equal to V upon R equivalent. बाकी तीनों जगह देखिए भी कॉमन है, मिलेगा one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो देख रहे हैं भी और भी कैंसिल हो गया, तो फार्मूला क्या बन गया, one upon R equivalent equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. ये तीन रेजिस्टेंस के लिए है। अगर हम तीन से ज़्यादा मतलब एन रेजिस्टेंस ले लें तो वही आपका ऐड हो जाएगा, फार्मूला बन जाएगा one upon R equivalent plus one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus dash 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 plus one upon R N. ये पैरेलल के लिए फार्मूला होता है और इसके पहले जो बताया था ये आपका सीरीज के लिए फार्मूला होता है। एक चीज़ माइंड में रखें कि सीरीज में करंट आपका सेम रहता है, सीरीज में वायर आपका एक ही रहते हैं, सीरीज में पोटेंशियल डिफरेंट रहता है। लेकिन पैरेलल में आप देखिए करंट में, पैरेलल में करंट आपका डिफरेंट रहता है, पैरेलल में वायर आपके डिफरेंट रहते हैं, लेकिन पैरेलल में पोटेंशियल आपका क्या रहता है, सेम। पोटेंशियल सेम रहेगा तो पैरेलल कॉम्बिनेशन, पोटेंशियल डिफरेंट रहेगा तो सीरीज कॉम्बिनेशन, करंट डिफरेंट रहेगा तो पैरेलल कॉम्बिनेशन, करंट सेम रहेगा तो सीरीज कॉम्बिनेशन। ये चीज़ आपको माइंड में रखना है। ये दोनों आप अच्छे से तैयार कर लें, इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में बताऊंगा। Thank you.